नमस्कार, मैं हूं अनुपम_अनूप, आप देख रहे हैं द खबरदार न्यूज़। आज हमारे साथ विंध्य की बेटी, एक बेहतरीन कलाकार, छात्र नेता और युवा विचारों को बेहतरीन तरीके से देश के प्रति कहने और करने की इच्छा रखने वाली शिखा तिवारी जी हैं। आइए हम बात करते हैं शिखा तिवारी जी से। स्वागत है आपका।
वंदे मातरम दोस्तों, अ, और thank you, आपने मुझे कवरेज करने की कोशिश की, मुझसे बात करने की। मेरे मन में बहुत सारे ख्याल आते हैं अपने समाज को लेकर, विंध्य को लेकर, खासकर युवाओं को लेकर, क्योंकि आज यंगस्टर्स में बहुत सारा कोऑपरेशन नहीं है। मे बी कोई अपनी फैमिली से भाग रहा है, कोई अपने करियर से भाग रहा है, कोई छोटा सा एग्जांपल दूंगी बाय मजाक के तौर पे, कोई अपने लव से भाग रहा है, कोई लव के साथ मजाक कर रहा है, मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं। तो ये सब चीज़ों से भागना नहीं चाहिए, we have to struggle on it. जैसे मैं एक बहुत ही नॉर्मल फैमिली से, आ, लोग कहते हैं मिडिल क्लास फैमिली, मैं मिडिल क्लास नहीं, बहुत ही नॉर्मल फैमिली से आज भी एक अच्छे घर पे रहती हूँ। आज भी मेरे पापा के पास कोई जॉब नहीं है। हाँ, कुछ खुद से स्ट्रगल करने की कोशिश कर रही हूँ कि एटलीस्ट मैं आपके विंध्य क्षेत्र का, आपके मध्य प्रदेश का नाम, इनफैक्ट मध्य प्रदेश बस में नहीं, पूरे राष्ट्र में रोशन करना चाहती हूँ। और इसके साथ यही कहूँगी, all struggle, all youth please struggle करो, डरना नहीं चाहिए किसी चीज़ से, ना ही किसी चीज़ से भागना चाहिए।
और अगर आपकी स्कूलिंग के बारे में बात करें तो मुंबई, जबलपुर, फिर SATNA और अब REWA, काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजिंग लग रहा है।
नहीं, कंफ्यूजन भी कह सकते हैं। जब मैं स्कूलिंग लाइफ में थी तब मेरे डैडी बिजनेसमैन थे, मार्केटिंग मैनेजमेंट चलाते थे। तो जहाँ डैडी का बिज़नेस होता था, और मुझे एक जगह रह के पढ़ने की आदत नहीं थी, मुझे मतलब घूमना अच्छा लगता है। तो जहाँ डैडी होते थे वहाँ हम जाते थे और वहीं स्टडीज़ चलती थी। मैंने सीबीएसई बोर्ड में पढ़ा है। उसके बाद मैंने SATNA की मेरी फेवरेट स्कूल है क्राइस्ट ज्योति, वहाँ से मेरा ट्वेल्थ पास आउट हूँ। और बस इसी टाइप पे पढ़ाई चलती रही। उसके बाद COLLEGE पे आई, यूनिवर्सिटी में, वैसे इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में मैं पढ़ना चाहती थी, बट मे बी मेरा एंट्रेंस की डेट के लिए मैं लेट हो गई थी तो वहाँ एडमिशन नहीं हुआ। बट जो भी होता है अच्छा होता है, लोग कहते हैं। तो मैं डिग्री कॉलेज में आई, मेरी लाइफ का सबसे प्यारा मोमेंट हुआ वहाँ पर, मैं एक छात्र नेता चुनी गई और उसमें मैंने काम भी बहुत किया। बहुत सारे स्टेजेस मुझे देखने को मिले, अच्छे भी बुरे भी, बहुत सारे भाई मिले, दोस्त मिले, जिन्होंने, मतलब मैं एक सिंगल गर्ल चाइल्ड हूँ अपने माता पिता की, कोई भाई बहन नहीं है, बट मुझे इतने, मैं आज गर्व से कह सकती हूँ मेरे इतने भाई हैं जितने एक सगी बहन के नहीं होते होंगे, और इस चीज़ का बहुत प्राउड फील होता है।
एक मिनट।
होनहार छात्रा, एक मल्टी स्टार पर्सनालिटी, कलाकार, बास्केटबॉल प्लेयर, इतनी सारी चीज़ें, इतनी सारी एनर्जी लाती कहाँ से हैं आप?
बस ये सब तो आपका प्यार है, आप सब युवाओं का, बुज़ुर्गों का, जो मुझे अपनी बेटी को इतना ज़्यादा आशीर्वाद देते हैं, प्यार देते हैं। मुझे मेहनत करना बहुत अच्छा लगता है, because मैंने आज तक सुना है कि जिसके पास मनी नहीं होती है वो कुछ कर नहीं सकता है, ही और she is nothing for this life और वर्ल्ड। बट मेरा कहना यही है कि पैसे ही सर्वोपरि नहीं है। मेरे पापा का कहना है, मैं अक्सर ये चीज़ उनके माइंड से लेती हूँ कि बेटा आप तरक्की करते जाओ, मेहनत करते जाओ। मैं कहता हूँ कि एक बार आप सक्सेस नहीं होगे, दो बार नहीं होगे, इनफैक्ट दस बार गिरोगे, बट वो ची-, चींटी वाली कहानी कहना चाहूँगी कि चींटी एक बार गिरती है, फिर दस बार तक गिरती जाती है, लेकिन एक बार एंड वक्त पे वो चढ़ती है और सक्सेस पॉइंट तक पहुँचती है। तो मैं भी आज ट्वेंटी टू ईयर्स की हूँ मैं, और ज़्यादा तो नहीं कह सकती सक्सेस हूँ, बट इतना कह सकती हूँ मैंने स्ट्रगल बहुत किया है और आज मैं अपने नाम से जानी जाती हूँ। मैं सब युवाओं को यही कहना चाहती हूँ, आप अपने नाम से जाने जाओ, आपके पेरेंट्स इस नाम से जाने जाएं, आप उसके पिता हो, ये नहीं जाने जाओ कि आप इसके बच्चे हो। बस इतना ही कह सकती
लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। आगे का क्या प्लान है आपका, क्योंकि इतनी सारी चीज़ें कर चुकी हैं और ऐसा लग रहा है कि फिर से कोई धमाका हो सकता है।
हूँ। धमाके का तो पता नहीं, अगर वैसे तो मैं कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम फ़ाइट करना चाहती हूँ क्योंकि मुझे स्टार से बहुत प्यार है। अगर मैं आपके शहर की एमपी बन गई या कोई भी बहुत बड़े पद पर पहुंची, मुझे लोगों ने प्यार दिया, सहयोग किया ऊपर तक पहुंचाने में, लेकिन अगर मुझे कभी स्टार्स मिलेंगे या कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में फ़ाइट कर पाती हूँ तो मैं सब कुछ छोड़ के कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम फ़ाइट करना पसंद करूँगी और अपने देश की, शहर की सेवा करना पसंद करूँगी। बिकॉज़ एक पॉलिटिशियन पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल रहता है, लेकिन हमें साठ या बासठ साल की सेवा करने का मौका मिलता है और मैं बहुत ही फ्रीली सेवा करना चाहती हूँ, बिना कुछ लिए हुए लोगों की मदद करना चाहती हूँ, खासकर उन गरीब लोगों की जो सिर्फ गरीब ही होते जा रहे हैं, जिनको लोग नीचे गिराने में सबसे बड़ा श्रेय बड़े लोगों का रहता है, गवर्नमेंट ऑफिसर्स का भी होता है। अभी कुछ टाइम पहले ही मैं अनशन में बैठी थी तो मैंने ये नोटिस किया कि गवर्नमेंट ऑफिसर्स हैं जो प्रमोट नहीं करते हैं पुअर्स को। मेरा मानना ये है कि अगर आप कोई चीज़ करते हो, गरीब से लेकर बड़े तक वो चीज़ पहुंचाओ तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि गरीब की कोई सुनने वाला नहीं होता है, बहुत ही कम लोग उसके सुनते हैं। और अपना जो देश है मिट्टी से, अपन कहते हैं हम भारत देश के हैं और हमारी मिट्टी ही सर्वोपरि है यहाँ की। अगर हम फॉरेन कंट्रीज़ जाते हैं, हमारे लीडर्स जाते हैं, हमारे आर्मी मैन जाते हैं जो मिट्टी पे काम करना चाहते हैं, ऐसी वक्त ए, मतलब बातें कहते हैं लोग। तो मेरा कहना है कि बातें बस मत करो, उस पर लग के काम करो और गरीब को ऊपर उठाओ, एक किसान को ऊपर उठाओ, नारी को ऊपर उठाओ, क्योंकि नारी माँ, बेटी, बहन, बीबी सब कुछ वो है। मैं ये नहीं कहती कि पुरुष प्रधान देश है तो उसको महिला प्रधान कर दो, लेकिन इतना ज़रूर कहती हूँ एक इक्वल कंपैरिजन दो वुमेन को और मैन को, दे ऑल वर इक्वल, और इतना ही।
यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता, ये संस्कृत हमारे देश की रही है। और लेकिन जब ऐसा हम देखते हैं कि हैदराबाद में प्रियंका जैसी बेटियों के साथ दुष्कर्म और फिर जला करके मार दिया जाता है तो बहुत ही आक्रोश उत्पन्न होता है, लेकिन ये आक्रोश चंद दिनों का होकर के रह जाता है और फिर जब तक कोई नई घटना नहीं होती तब तक ये सारी चीज़ें शांत हो जाती हैं। इस बारे में क्या कहना चाहेंगी आप?
पहले मैं इस चीज़ पे बहुत ही बहुत ही उनको तो दिल से श्रद्धांजलि अर्पित करती हूँ प्रियंका जी को। बस इतना कहना चाहती हूँ, जो कुछ भी हो रहा है बिल्कुल सही नहीं हो रहा है, और मैं आप, आपके अपने माननीय नरेंद्र मोदी जी से अपील करना चाहती हूँ, अपने संविधान में संशोधन किया जाए और ऐसा कानून बनाया जाए कि जो भी रेप करता है या परेशान करता है, इनफैक्ट अगर उसमें लड़की सही है, मैं किसी लड़के को भी दोषी नहीं ठहराती हूँ, अगर बॉयज़ सही हैं तो उनके साइड पे भी आ, बात होनी चाहिए, लेकिन अगर गर्ल्स सही है और गर्ल्स के साथ ऐसा होता है तो बिल्कुल डायरेक्ट फांसी दे देनी चाहिए, बिना सोचे बिना कुछ देखे हुए। जैसे पता है कि चार अपराधी हैं जिन्हें जान तो लिया गया है, लेकिन अभी उनके ऊपर बात चल रही है, क्या हो रहा है। आज उस लड़की की रूह, मतलब उसके पेरेंट्स से जाकर पूछिए क्या फील हो रहा होगा। एक डॉक्टर थी, एक पब्लिक सर्वर थी जो पब्लिक के लिए काम करना चाहती थी, सबको अच्छे से लेकर चलना चाहती थी, बट आज उस दुनिया में नहीं है। और मैं दोबारा नहीं चाहती हूँ कि कोई प्रियंका रेड्डी या निर्भया बने। और इसके साथ यही कहूँगी कि प्लीज़ कानून और संविधान में संशोधन करके डायरेक्ट फांसी दीजिए। अगर आप दो चार को भी फांसी देंगे ना तो जल्दी लोग इस चीज़ में नहीं उतरेंगे। एटलीस्ट उनके मन में एक बार तो इमेज आएगी ही कि अगर हम ऐसा करते हैं तो ऐसा हो सकता है, बिना कुछ सोचे समझे। और आज ऐसा है कि अगर आप फांसी नहीं देते हो, जेल पे रहने दो, फिर रिहा कर दो, ये सब अच्छी चीज़ें नहीं होती है। लोगों के मन से डर ख़त्म होता जा रहा है।
अब जैसा हमने 2012 के निर्भया केस में देखा कि अभी तक आरोपियों को फांसी नहीं दी जा सकी है, और अभी पिछले दिनों की ही बात है, पटियाला हाउस कोर्ट से उनकी माँ निकली तो आंसू लेकर निकली और उन्होंने कहा कि कोर्ट ने सिर्फ इसलिए फांसी देने से मना कर दिया है क्योंकि एक आरोपी की क्षमा याचना जो है तो राष्ट्रपति के पास है। तो क्या इन मामलों में क्षमा याचना जैसी चीज़ों को ख़त्म करने की आवश्यकता आप महसूस कर रही हैं?
मैं तो शायद बहुत गंदा शब्द होगा उनके लिए, मैं तो कहती हूँ उन्हें जलाओ, आधा जला छोड़ो, उसके ऊपर नमक मिर्ची डालो और पब्लिक के सुपुर्द कर दो, जो मन है पब्लिक करे, और इतना इतना बुरा दंड दो कि लाइफ में मतलब वो सोच नहीं सके और उस तरह का घिनौना कृत्य कोई भी अपने माइंड में नहीं सोच सके।
और कहीं ना कहीं कमी कहाँ पे है, जो बेसिक कमी है जिस वजह से ये सारी की सारी घटनाएँ होती हैं? अक्सर हम देखते हैं हर दो दिन में, चार दिन में, लगभग बीस मिनट में हर बलात्कार हो रहे हैं देश में, तो कमी कहाँ पे आ रही है?
कानून व्यवस्था में मैं कमी मानती हूँ because जहाँ तक अपन का मानना है कि पुलिस तभी आती है जब एक कांड हो जाता है, कभी एंड वक्त पे पुलिस नहीं आती है। जैसे रोड की बातें होती है, जब सौ नंबर चलाया जाता है तो उस रोड पे, खासकर मैं नहीं कहती दिन पे घूमे सौ नंबर क्योंकि हज़ार काम होते हैं, लेकिन रात में तो एटलीस्ट आती जाती रहना चाहिए, क्योंकि आ, मतलब रेप करना फिर उसके बाद जलाना वो एक मिनट का कांड नहीं होता, मिनिमम एक से डेढ़ घंटे दो घंटे का टाइम होगा, वो भी ग्रुप रेप किया हुआ है। फ्रैंकली स्पीकिंग यही बोलूँगी कि कानून व्यवस्था में के जो ये ऑफिसर्स बैठे हुए हैं, इन जिस दिन ये वर्दी पहनते और शपथ ग्रहण करते हैं तब कहते हैं मैं इस देश की सेवा करने के लिए हूँ, इस देश के लोगों की सेवा करने के लिए हूँ, लेकिन फिर मेरे हिसाब से सिर्फ ये अपने घर की सेवा और ख़ुद की सेवा करते रह जाते हैं, जो बहुत ही गलत है। और मैं सरकार से यही अपील करना चाहती हूँ कि बिल्कुल स्ट्रिक्ट कानून बनाओ, जो नियम में का फॉलो नहीं करता, चाहे वो गवर्नमेंट ऑफिसर है, चाहे पब्लिक है, चाहे कोई भी, उसको बराबर से दंड दो और ऐसा दंड दो कि दोबारा नेक्स्ट आदमी वो चीज़ ना करना चाहे।
और अभी उसी मामले को लेकर के जब अनु दुबे ने संसद के सामने प्रदर्शन करने की कोशिश की तो उनके साथ महिला कांस्टेबल ने ही ज़्यादती की।
हाँ, ऐसा तो मेरे साथ भी हुआ है और एक दो बार नहीं, बहुत बार हुआ है। आ, मेरा आज से चार दिन पहले जब हम अनशन में बैठे हुए थे, एक कांस्टेबल मैम थी, मैं उनका नाम नहीं जानती और लेना भी नहीं चाहती हूँ नाम, because किसी पर्सनल का नाम लेके कोई फ़ायदा नहीं है। इनफैक्ट हमारे शहर की बहुत बड़ी ऑफिसर हैं और वो लोग खुद कोऑपरेट नहीं करना चाहते। इनफैक्ट वो महिला हैं, उसके बाद भी कोऑपरेट नहीं करना चाहती हैं। अगर एक महिला महिला के साथ नहीं खड़ी होगी, सपोर्ट नहीं करेगी, तो कुछ नहीं हो सकता है। ऐसे आए दिन केस होते ही रहेंगे और हम लोग कितनी भी रैलियां निकाल लें, कितना भी कोशिश कर लें, लेकिन मुझे सही नहीं लगता कि कभी हो पाएगा। बस इतना कह सकती हूँ, अगर कानून को टाइट किया गया और उसमें सख्त से सख्त कार्रवाई करने का आदेश दिया गया तो एक दिन ऐसा आएगा जिस दिन हमारा देश सिर्फ महिलाओं की सुरक्षा के लिए जाना जाएगा पूरे विश्व में।
पिछले दिनों आपका नाम महापौर के लिए भी कई अखबारों की सुर्खियां बन चुका है, इस बारे में आप क्या सोचती हैं?
मैं तो देश की सेवा करना चाहती हूँ, समाज की सेवा करना चाहती हूँ, महिला सशक्तिकरण को ऊपर लाना चाहती हूँ, क्योंकि आज भी कहीं सिर्फ पेपरों में है कि ये इक्वल का कंपैरिजन दिया गया है महिलाओं को, बट आज भी पुरुष प्रधान देश है, आज भी महिलाएं सेफ़ नहीं हैं। नौ बजे के बाद अगर वो घर से निकलती हैं तो उनके मन में एक डर सा बना रहता है कि आ, हम क्या पता सेफ लौटेंगे या नहीं लौटेंगे। कहीं भी जाने से पहले उन्हें एक सिक्योरिटी की ज़रूरत पड़ती है, चाहे उसका भाई हो या बहन हो, सॉरी भाई हो या पेरेंट्स में पापा हों, कोई भी हो सकता है उस चीज़ के लिए। लेकिन इतना ज़रूर कहना चाहूँगी, अगर कभी मुझे पब्लिक ने और आपके शहर ने, आपके प्रदेश ने मुझे लाइक किया और मेरी पार्टी, मैं बीजेपी को और मोदी जी को बहुत फॉलो करती हूँ, दिल से पसंद करती हूँ उनके काम को, अगर उन्होंने मुझे समझा कि मैं उस लायक हूँ तो मैं बिल्कुल सपोर्ट करना चाहूँगी। और अगर कभी पद मिला तो मैं उस पद का बहुत ही दिल से धन्यवाद करती हूँ, आभार व्यक्त करूँगी और पूरा काम करने की कोशिश करूँगी। ऐसा काम करना चाहती हूँ जो हमारे ज़िला में आज तक किसी ने नहीं किया हो और अपने ज़िला को एक संभाग बनाना चाहती हूँ, एक महिला सुरक्षा व्यवस्था को बहुत ही टाइट करना चाहती हूँ। फिर हम मैं पुअर पीपल्स के एजुकेशन को लेकर कहती हूँ, लोग कहते हैं सिर्फ गरीबों को एजुकेशन चाहिए, मैं तो कहती हूँ हमारे ओल्ड पर्सन जो हमारे सयाने लोग हैं उनको भी एजुकेशन की ज़रूरत है कि एटलीस्ट उनके ही घर के बच्चे ये ना बोले कि मम्मा आप नहीं पढ़े हो, दादाजी आपने नहीं पढ़ा, एटलीस्ट थोड़ी बहुत उनके लिए भी एजुकेशन की कुछ व्यवस्था करनी चाहिए। फिर उसके बाद मैं स्वास्थ्य की सेवाओं के लिए मैं बोलना चाहूँगी। हमारे यहाँ पे डॉक्टर्स नहीं है उतने ज़्यादा, जो हमारे यहाँ मेडिकल COLLEGE तो बनने जा रहा है, लेकिन गरीबों का घर गिराकर मेडिकल COLLEGE बनाना जायज़ नहीं है। मैंने खुद मेडिकल COLLEGE के लिए रैली निकाली थी, बट मैंने इसलिए रैली निकाली थी कि एक गरीब का घर तोड़ के और एक दूसरे व्यक्ति को या बच्चों को पढ़ने का राय मिले, ऐसा नहीं चाहती हूँ। ऐसी जगह पर मेडिकल COLLEGE बनाइए कि किसी का आ, कुछ हाँ किसी का घर ना उजड़े, ना ही किसी को प्रॉब्लम हो, और मेडिकल COLLEGE भी बन जाए, स्टूडेंट्स को पढ़ने के लिए एक जगह भी मिल जाए और एक गरीबों का घर भी रहा है, किसी का बसेरा तोड़ के कुछ नहीं मिलना है। और मैं बात करूंगी, मैं डिग्री कॉलेज की अध्यक्ष हूं और वहां पर मैं देखती हूं परमानेंट प्रोफेसर्स गिनती के कुछ चुनिंदे प्रोफेसर्स बचे हैं, तो प्लीज़ एमपीपीएससी का एग्ज़ाम फाइट करवाइए, प्रोफेसर्स परमानेंट प्रोफेसर्स लेकर आइए। एजुकेशन में बहुत इफेक्ट पड़ रहा है, जो एडहाक वाले प्रोफेसर्स होते हैं, टीचर्स होते हैं, वो एमए करके बीए करके आ जाते हैं, उन्हें कुछ नॉलेज नहीं होता है और पढ़ाई का जो स्तर हो है वो बहुत ही नीचे जाता जा रहा है। हमारे यहाँ परमानेंट प्रिंसिपल नहीं है तीन कंटिन्यूअस तीन साल से। डॉक्टर सत्येंद्र शर्मा सर थे, बहुत ही रॉयल और बहुत ही अच्छे प्रिंसिपल थे, उनके बाद से कोई परमानेंट प्रिंसिपल नहीं आए हैं। मैं अपने राज्य सरकार से अपील करना चाहती हूँ कि परमानेंट प्रिंसिपल्स हर COLLEGE में भेजे जाएं, परमानेंट टीचर्स के लिए वैकेंसीज निकाली जाएं और टीचर्स भर्ती किए जाएं, जिससे बच्चों का एजुकेशन लेवल बहुत अच्छा हो सके।
और आप एक युवा नेता हैं, आप छात्रसंघ अध्यक्ष भी रही हैं और TRS COLLEGE में भी छात्रसंघ अध्यक्ष के लिए आप लगातार प्रयासरत हैं, लेकिन चुनाव नहीं हो पा रहे हैं किसी कारणवश।
तो युवाओं का राजनीति में आना और COLLEGE परिसर के अंदर राजनीति का होना, इस बारे में आप क्या समझते हैं? क्योंकि कुछ लोगों का मानना है कि COLLEGE में राजनीति नहीं होनी चाहिए, कुछ लोग मानते हैं कि नहीं होनी चाहिए, और कहीं ना कहीं शिवराज सिंह चौहान जैसे नेताओं को हमने जो है तो यहाँ से देखा है COLLEGE परिसर से राजनीति करते हुए, और फिर उन्होंने मध्य प्रदेश का नेतृत्व किया। तो अगर राजनीति नहीं होती है COLLEGE में तो इस चीज़ से भी हम अभावग्रस्त हो सकते हैं, तो इस बारे में क्या कहेंगे आप?
जहाँ पॉलिटिक्स की बात है, स्टूडेंट पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स की बात है, तो मैं बस इतना ही कहना चाहूँगी कि पॉलिटिक्स होना बहुत ज़रूरी है। स्टूडेंट्स को अपनी पढ़ाई पर भी ध्यान देना चाहिए। अगर कोई किसी क्या होता है, एक एक करियर है, पॉलिटिक्स एक अपना करियर है। जैसे हम आ, को कहा जाता है हम स्पोर्ट्समैन बन सकते हैं, हम कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम फाइट कर सकते हैं, हम आर्ट एंड क्राफ्ट के लिए अपनी लाइफ में जा सकते हैं, आर्मी बन सकते हैं। आपने देखा होगा अवनी चतुर्वेदी जी अपने ही मध्य प्रदेश से हैं, जिन्होंने फाइटर प्लेन चलाया है और अपने देश के लिए लड़ाई की है। आपने यहाँ से बहुत सारी महिलाएं हैं अपने विंध्य से जो बहुत ही सक्सेस पॉइंट पर बैठी है। और मेरा यही कहना है कि पॉलिटिक्स कोई गलत चीज़ नहीं है। मैंने भी बहुत बार सुना है जब मैं पॉलिटिक्स में आई कि महिलाओं को पॉलिटिक्स में नहीं होना चाहिए, युवाओं को पॉलिटिक्स में नहीं होना चाहिए, लाइफ ख़राब हो जाती है, पढ़ाई में कंसंट्रेट नहीं हो पाते। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। मैं अपने क्लास की टॉपर भी हूँ, कभी फर्स्ट रैंक कभी सेकेंड रैंक आती रही है और स्टडीज़ में भी कभी पीछे नहीं रही, पॉलिटिक्स भी किया है मैंने। और अगर एक लीडर होता है तो अगर हमारे टीचर्स नहीं सुनते, हम बहुत टाइम देखते हैं कि टीचर्स इग्नोर करते हैं बच्चों की नीड्स को, बच्चों की बातों को, तो वो लीडर ही आपकी बातें ऊपर तक लेकर जाता है। और ये फर्स्ट स्टेप है पॉलिटिक्स का। जैसा कि हम जितने ज़्यादा से ज़्यादा बड़े लीडर्स को देखें, उनका पॉलिटिकल करियर उनके COLLEGE से स्टार्ट हुआ था। हमारे शहर के एमपी हैं गणेश सिंह जी, उनका भी पॉलिटिकल करियर उनके शहर से हुआ था, सॉरी उनके COLLEGE से स्टार्ट हुआ था। हमारी मेरी आइडल हैं सुषमा स्वराज जी, उनका भी पॉलिटिकल करियर अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद और COLLEGE से स्टार्ट हुआ था। और बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं आप जी अरुण जेटली जी की भी है, जी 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 जी, बहुत सारे अच्छे अच्छे नेतृत्व करने वाले व्यक्ति हैं जिनके सामने मैं तो नथिंग हूँ।
कई सारे अरुण जेटली जी की बात करें, लालू प्रसाद यादव जी की बात करें, या फिर रविशंकर।
बट इतना ज़रूर कह सकती हूँ कि politics is not a wrong thing. और अपना एक करियर है, अगर आपको लगता है कि आप इस देश का, इस समाज का नेतृत्व कर सकते हैं तो बिल्कुल आपको पॉलिटिक्स करनी चाहिए और इसमें कुछ गलत नहीं है। युवाओं को और बढ़ चढ़ कर आगे आना चाहिए, जिससे इसमें भी बहुत सारा आ, क्या बोल सकते हैं, प्लस और माइनस के लोग आ जाएं तो एक अच्छा समाज बन पाए, समाज के लिए एक अच्छा काम हो पाए।
एक कलाकार के नाते दर्शकों की कई सारी अपेक्षाएं होती हैं आप लोगों से, आपके चैनल से, और आपने इतना सारा मनोरंजन लोगों को दिया हुआ है। पिछले कुछ दिनों से चैनल पे गतिविधियां शांत हैं, तो काफ़ी इंतज़ार हो रहा है, तो कुछ बड़ा हो सकता है, ऐसी संभावना जाहिर की जा सकती है, इस बारे में कुछ कहें।
हाँ, बड़ा हो सकता है। हमें इतना सारा लोगों से प्यार मिला है, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद अपने चैनल की ओर से करना चाहती हूँ, बहुत बहुत आभार व्यक्त करना चाहती हूँ सबका। और आप ऐसा ही प्यार हम पर बनाए रहे हमारे चैनल पे। बट इतना कहना चाहती हूँ, हम लोग कुछ मूवीज़ का प्लान कर रहे हैं, मूवीज़ लाना चाहते हैं बहुत अच्छे अच्छे मैटर्स पे, बहुत अच्छे अच्छे स्क्रिप्ट्स पे। उसके लिए एक नया चैनल लॉन्च होने वाला है, वो नेम कुछ भी हो सकता है चैनल का। अभी जो हमारे प्रोड्यूसर हैं कुल, KULDEEP TIWARI KD, उनके पास वक्त नहीं है। मैं भी थोड़ा सा पॉलिटिशियन हूँ तो मुझे भी वक्त नहीं मिलता, हमारे ग्रुप के लोगों के पास वक्त नहीं है। लेकिन मैं भी आशा है कि न्यू ईयर पे आपको कुछ नया देखने को मिले।
दर्शकों को और युवाओं को, कई सारे युवा हार जाते हैं आज के तौर पे, चाहे जिस मामले की बात करें, पढ़ाई की बात करें, स्ट्रगल की बात करें, कई बार लव अफेयर्स की बात करें, आत्महत्याएं हो जाती हैं, तो उनको क्या संदेश देना चाहते हैं?
बस यही संदेश देना चाहती हूँ, जिस जिन्होंने आपको पैदा किया है, आपको पाला है, पोसा है, कुछ भी करने से पहले एक बार उनकी तरफ देखें। अपने हार्ट, मैं सबसे सिंपल सा मैटर बताती हूँ, जब भी माइंड आपका स्थिर ना हो, आप अपने हार्ट पे हाथ रखिए और आइज़ क्लोज करके बस ये सोचिए कि आज तक आपकी फैमिली ने आपके लिए क्या किया है और आपने उनको उसके अपोजिट में क्या दिया है। तो आपको खुद समझ में आ जाएगा कि आपने उन्हें कुछ भी नहीं दिया और उन्होंने आपको इतना कुछ दिया है। तो एटलीस्ट आपकी लाइफ में से कुछ टाइम तो उन्हें दे ही सकते हैं। पहली बात तो किसी चीज़ से हारना नहीं चाहिए, स्ट्रगल करना चाहिए और उतना स्ट्रगल करते रहो कि जब तक आपको सक्सेस पॉइंट ना मिल जाए। हाँ, मैंने अपने स्टार्टिंग पे ही बोला है कि मैं कह सकती हूँ कि एक बार में आपको सक्सेस नहीं मिलेगा, दो बार में नहीं मिलेगा, बट एक दिन ऐसा होगा कि तरक्की आपकी कदम चूमेगी। और मैं एक छोटा सा चीज़ बोलना चाहती हूँ, युवा के ही बल पर जग की आज़ादी पलती है, जिस ओर जवानी चलती है उस ओर ज़माना चलता है।
ये डायलॉग आपका काफ़ी फेमस है और कई अखबारों की सुर्खियाँ भी बन चुका है।
जी, मुझे बहुत अच्छा लगता है, इसमें बहुत जोश समझ आता है। और ये मैंने जब मैं जबलपुर में थी और आई थी उमा भारती जी अपने पॉलिटिकल को संबोधन करने, तब उनके मुंह से ये सुना था और मैं तब सेकंड स्टैंडर्ड में थी, तब से मुझे ये डायलॉग याद है और बहुत पसंद भी है। और मुझे इसमें बहुत इतना ज़्यादा जोश दिखता है कि अगर इसी डायलॉग के ऊपर भी अगर आप काम करोगे ना तो आपकी लाइफ निकल सकती है।
एक कलाकार के तौर पर आपने कई सारी शॉर्ट मूवीज़ की हैं, शॉर्ट वीडियोज़ बनाए हैं, उसमें आपका फेवरेट डायलॉग कौन सा था?
फेवरेट डायलॉग तो नहीं कह सकती हूँ, बट एक ज़रूर था, और तो सब मौसी के लड़के हैं, आप बस तो मेरे सगे भाई हो। वो मैं अक्सर संबोधित करती हूँ कुलदीप भाई और मनीष भैया को, और बहुत प्यारा लगता है। हम लोग की एक बहुत प्यारी सी फैमिली है। आ, कोई प्रोडक्शन हाउस नहीं बोल सकते हैं, कोई चैनल नहीं बोल सकते हैं, वो तो सिर्फ नाम के लिए है। हम लोग एक बहुत प्यारी सी क्यूट सी फैमिली हैं और इसी तरह खुश रहना चाहते हैं और हमें पब्लिक का प्यार भी बहुत मिलता है। बस कुछ रीज़न्स है क्योंकि हम सब अलग अलग पब्लिक्स में भी हैं। जैसे कुलदीप भैया के पास उनकी पर्सनल लाइफ है, मनीष भैया के पास उनकी लाइफ है, हमारे पास हमारी लाइफ है और बहुत सारे लोग हैं, तो सबकी अपनी अपनी लाइफ है, इसलिए हम बराबर से वीडियोस नहीं दे पाते हैं।
एक कलाकार के तौर पर दर्शकों को, एक युवा नेता के तौर पर विद्यार्थियों को और एक नेता के तौर पर जनता को क्या संदेश देना चाहते हैं?
बस यही संदेश देना चाहती हूँ, अपने माइंड को फ्री करो और वैसे नेता का चूज़ करो जो आपके देश और आपके शहर का नाम रोशन करे और उसे तरक्की के रास्ते पर ले जाए, ना कि वैसे नेता का चयन करो जो आपके शहर की मिट्टी तक खा जाए। एग्जाम्पल्स हमारे लोगों के पास खुद ही हैं। युवाओं को ये कहना चाहती हूँ, जो हमारे स्टूडेंट मतलब फ्रेंड्स बोल सकते हैं, छोटे मेरे भाई बहन हैं, उनको ये कहना चाहती हूँ अपनी लाइफ में सक्सेस पॉइंट पर जाइए, एक अपना गोल डिसाइड करिए, अपना एम डिसाइड करिए और उस पर भागते जाइए, निरंतर प्रयास करिए और एक दिन आप सक्सेस होंगे। Very good wishes for you all. और दूसरा, आपने युवा नेता के बारे में कहा, तो युवा नेता के बारे पे ये कहना चाहती हूँ कि अगर कभी मुझे चांस मिला अपने शहर, अपने देश और अपने प्रदेश के लिए काम करने का, तो मैं ऐसा काम करना चाहती हूँ कि जिससे पूरे इंडिया तो छोड़ दीजिए, वर्ल्ड पे नाम होना चाहिए। युवाओं के लिए इतना कुछ काम किया है, महिलाओं के लिए इतना कुछ काम किया है, बुज़ुर्गों के लिए इतना कुछ काम किया है। बहुत बहुत धन्यवाद द खबरदार न्यूज़ को, उसने हमें कवरेज किया और एक नॉर्मल सी पर्सनालिटी को ऊपर लाने की कोशिश की। और मैं आप पब्लिक से यही अपील करना चाहती हूँ, इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और इतना ज़्यादा फेमस करो यार कि अपने मध्य प्रदेश, अपने विंध्य की आवाज़ पूरे मध्य प्रदेश में, देश में राज्य करनी चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, ये थी हमारे साथ शिखा तिवारी जी, एक युवा नेता, एक युवा विचारक, एक छात्र नेता, कलाकार, बास्केटबॉल प्लेयर और कई सारी मल्टी स्टारर पर्सनालिटी को अपने आप में मैं कुछ भी कर सकती हूँ, कुछ ऐसी पर्सनालिटी रखने वाली शिखा तिवारी जी। आप देख रहे हैं द खबरदार न्यूज़। नमस्कार, धन्यवाद।
The Khabardar Hindi news channel के साथ जुड़े रहने के लिए the Khabardar Hindi news channel को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक करें। धन्यवाद।